नमस्कार, मैं शिव द्विवेदी, आप देख रहे हैं Live UP News 24। हम बात करने जा रहे हैं Uttar Pradesh में पीसीएस की परीक्षा को लेकर के, जहां पर अभ्यर्थियों ने Uttar Pradesh लोक सेवा आयोग पर हंगामा कर रखा है। चार दिनों से लगातार वो प्रदर्शन कर रहे हैं। हम इस पूरे वीडियो में बात करेंगे कि आखिर अभ्यर्थियों की डिमांड क्या है, सरकार उस डिमांड को क्यों नहीं पूरा कर पा रही है, अगर सरकार उस डिमांड को पूरा करेगी तो उससे क्या होगा, आखिर दिक्कतें कहां पर है, क्या अभ्यर्थी जिद कर रहे हैं, क्या अभ्यर्थियों का यह आंदोलन राजनीतिक हो चुका है, क्या अभ्यर्थियों का इसमें कोई नुकसान होना है। ऐसे बहुत से पहलू हैं जिस पर हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। अगर प्रयागराज के इस मामले को आपको गहराई से जानना है तो वीडियो के अंत तक बने रहिए। हम एक एक विषय को पर दर पर आपके सामने खोलेंगे। शुरुआत करते हैं कि आखिर प्रयागराज का ये पूरा मामला है क्या। हम बात करेंगे कि प्रयागराज में जो Uttar Pradesh लोक सेवा आयोग द्वारा अभी यूपी पीसीएस में आरओ और एआरओ की डेट घोषित करी गई है। ये डेट जो घोषित की गई वो सात आठ दिसंबर दो हज़ार चौबीस को परीक्षा कराई जाएगी। चार सौ ग्यारह पदों के सापेक्ष में इकतालीस जिलों में परीक्षा करानी है। सरकार ने इस परीक्षा के लिए अपने आप को ठीक-ठाक मुस्तैद कर लिया है। परीक्षा कराने के लिए किसी भी सरकार की सबसे बड़ी जिम्मेदारी होती है कि पेपर लीक ना हो, किसी प्रकार का नकल ना हो, और भी ऐसे कई चीजें हैं जो सरकार की नाक में दम कर देती है। फिलहाल अगर पुराने अगर अनुभव को लिया जाए तो सरकार के द्वारा पेपर लीक के मामले पर सरकार की कई बार किरकिरी भी हो चुकी है। अब मामला आता है कि आखिर अभ्यर्थी प्रदर्शन कर क्यों रहे हैं, तो आपको बता दें कि जो अभ्यर्थी Uttar Pradesh लोक सेवा आयोग प्रयागराज में प्रदर्शन कर रहे हैं, उनका सबसे बड़ा क्लेम यह है कि सरकार ने अभी एक नॉर्मलाइजेशन प्रक्रिया को अपनाने की बात कर दी है। क्या है ये नॉर्मलाइजेशन प्रक्रिया जिसको लेके अभ्यर्थी बिल्कुल उग्र हो चुके हैं? आपको बताएं कि ये अभ्यर्थी ये कह रहे हैं कि जो चार सौ ग्यारह पदों के सापेक्ष में सात आठ दिसंबर को जो परीक्षा करानी है उसको एक ही दिन परीक्षा कराई जाए। इनका कहना है कि जो नॉर्मलाइजेशन प्रक्रिया है, यानी कि सामान्य अंक सामान्यीकरण अंक की प्रक्रिया, इसके अंतर्गत हमारे साथ डिस्क्रिमिनेशन होगा। उनका कहना है कि इसको लेकर के दिक्कतें ज्यादा आएंगी। उनका कहना है कि एक ही दिन अभ्यर्थियों का कहना है एक ही दिन परीक्षा कराई जाए। लेकिन आपको बता दें कि Uttar Pradesh सरकार के सामने दिक्कतें क्यों पैदा हो रही हैं अभ्यर्थियों की मांगों को मांगने से। उसका कारण है कि सरकार ने पहले जो प्लानिंग की थी वो सात आठ दिसंबर को की थी कि हम परीक्षा कराएंगे। अब अचानक अभ्यर्थियों की संख्या लगभग दस लाख पहुंच गई और दस लाख अभ्यर्थियों को परीक्षा कराना सरकार के लिए एक बड़ी कठिन जिम्मेदारी है। Uttar Pradesh लोक सेवा चयन आयोग बोर्ड के पास इतने कर्मचारी नहीं है कि वो एक दिन ऐसी प्रतियोगिताएं परीक्षा करा सके। ऐसे में क्या होगा? ऐसे में स्थिति यह है कि जो अभ्यर्थी हैं वो कह रहे हैं एक दिन में कराइए, सरकार कह रही है दो दिन में कराएंगे। और अभी सुप्रीम कोर्ट का चार पांच दिन पहले एक निर्णय आया है कि परीक्षा अगर घोषित कर दी गई है, यानी प्रक्रिया प्रारंभ कर दी गई किसी भर्ती की, तो उसके बीच में कोई नया नियम नहीं लाया जा सकता है। सरकार के सामने सुप्रीम कोर्ट के जो आदेश है उनका भी पालन करना है। दूसरी तरफ अब परीक्षा में किसी प्रकार की सेंधमारी ना हो, ये भी एक समस्या है। तो ऐसे में सरकार का मानना है कि नॉर्मलाइजेशन प्रक्रिया को हम अपनाएंगे। अब ये नॉर्मलाइजेशन प्रक्रिया को अगर आप सीधे अर्थों में समझना चाहें तो आप समझ सकते हैं कि जब क्रिकेट के मैदान में कभी बारिश हो जाती है तो डकलस लुईस नियम को अपनाया जाता है, जहां पर एक औसत निकाल करके किसी एक पक्ष को जीता और हारा बता दिया जाता है। बात यह आ रही है कि अभ्यर्थी कह रहे हैं कि अगर दो दिन परीक्षा होती है तो पहले दिन वाला कहेगा दूसरे दिन सरल क्वेश्चन आए थे और दूसरे दिन वाला कहेगा पहले दिन वाले के सरल क्वेश्चन आए थे। ये कौन तय करेगा कि कौन से क्वेश्चन सरल है और कौन से कठिन है? ऐसी परिस्थिति में सरकार ने एक नया रास्ता अपनाया और उन्होंने कहा कि नॉर्मलाइजेशन प्रक्रिया हम करते हैं, अंकों का सामान्यीकरण करेंगे। फिलहाल इसको लेकर के लगभग 80 से 90 प्रतिशत अभ्यर्थी इसको गलत नहीं मानते हैं और वो ये मानते हैं कि इस प्रक्रिया से कोई नुकसान नहीं है। अब इसको एक थोड़ा सा लेमैन की तरह आपको समझाते हैं। मान लीजिए 7 तारीख को सरकार ने प्रतियोगिता कराई दिसंबर में और उसमें जो अभ्यर्थी बैठे उसमें जनरल कैटेगरीज में एक सौ इक्यानबे हाईएस्ट गया और लोएस्ट जो गया वो 116 चला गया। दूसरे दिन यानी 8 दिसंबर को जो परीक्षा हुई उसमें हाईएस्ट जनरल कैटेगरी में एक सौ सत्तानबे चला गया और लोएस्ट 134 चला गया। फिर इन दोनों का बीच में मार्जिन निकाल करके 134 और एक सौ चौरानबे कर दिया गया। इसको सरकार कहती है कि ये सामान्यीकरण होता है और इसको नॉर्मलाइजेशन प्रक्रिया कहा जाता है, जिसमें कोई आरोप नहीं लगा सकता है कि किसी को सस्ते प्रश्न मिले, किसी को कठिन प्रश्न मिले। ऐसी प्रक्रिया फिलहाल अपनाने की बात सरकार ने की है, जिसका अभ्यर्थी विरोध कर रहे हैं। वो कह रहे हैं एक ही दिन परीक्षा हो जानी चाहिए। जब हमने कई विद्वानों से इससे बातचीत किया तो उन्होंने कहा कि इस प्रक्रिया को करना अच्छा माना जाता है। उन्होंने कहा कि अब सरकार के सामने कोई और नियम नजर नहीं आते हैं, सरकार के सामने और कोई तरीका भी नजर नहीं आता है, इसलिए इस प्रक्रिया को यानी नॉर्मलाइजेशन प्रक्रिया को अपनाया जा सकता है। विद्वानों ने तो ये भी कहा, जब हमने शिक्षाविदों से बात किया कि भारत के अंदर इस प्रकार की परीक्षाएं बहुत होती रहती हैं। उन्होंने कहा कि भारत के अंदर एसएससी जो कि बहुत ही स्तरीय परीक्षा है वो 4-5 दिन चलती है, 6 दिन चलती है। ऐसी परिस्थिति में वहां पर नॉर्मलाइजेशन प्रक्रिया अपनाई जाती है। और सिर्फ एसएससी ही नहीं, आपकी जानकारी के लिए बता दूं, गैट, मैट, इसके अलावा कैट और आईबीपीएस यानी कि बैंकिंग परीक्षा, रेलवे, ये सारी परीक्षाओं में नॉर्मलाइजेशन प्रक्रिया को अपनाया जाता है और इसके माध्यम से ही रिजल्ट घोषित किए जाते हैं। जब देश के अंदर इतनी प्रतियोगिताओं में नॉर्मलाइजेशन होता है जहां पर एक भी पेपर के लीक होने की घटनाएं नहीं आती हैं, सरकार के सामने दिक्कत क्या है? अगर वो एक ही दिन ये परीक्षा कराती है तो छोटे-छोटे सेंटर्स क्रिएट करने पड़ेंगे। अगर हम बात करें तो Uttar Pradesh में अभी 41 जिलों में सेंटर क्रिएट किए गए, फिर ये सभी 75 जिलों में तहसील स्तर पर भी सेंटर बनाने पड़ेंगे, जहां पर पेपर लीक होना, पेपर में नकल कराना, काफी लूज पोल क्रिएट हो जाते हैं, जहां पर नकल माफिया इसका पूरा लाभ उठा सकते हैं। सरकार के सामने दिक्कतें ये हैं। फिलहाल एक तरफ अभ्यर्थियों का कहना भी ठीक है, लेकिन दूसरी तरफ सरकार के सामने अब कोई रास्ता नजर नहीं आता है कि नॉर्मलाइजेशन प्रक्रिया के बाद भी कोई और रास्ता उनके पास हो, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के निर्णय आने के बाद सरकार के हाथ बंधे हुए हैं। फिलहाल देखना यह है कि अभी कैबिनेट की मीटिंग चल रही है, कैबिनेट की मीटिंग में क्या प्रस्ताव आता है, कैसे आता है, लोक सेवा आयोग के जो अधिकारी हैं वहां पर जो शिक्षाविद हैं वो और क्या राय दे सकते हैं, ये भी देखना है। और सबसे बड़ी चीज कि इस पर राजनीति कहां पर कैसे कितनी दूर तक जाएगी यह भी देखने को मिलेगा। फिलहाल अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो देखते रहिए live UP news 24। Thank you very much.